हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी अच्छे से होंगे और मैं हूं आपकी maths teacher Aradhana from LearnoHub, एक फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां आप पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely for free at LearnoHub.com पर। तो बच्चों, आज हम और आप मिलकर करेंगे अपने Class 8 के chapter number 6 square And square root की एक्सरसाइज 6.4 का पूरा का पूरा सॉल्यूशन। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी अपनी नोटबुक और पेन के साथ रेडी होंगे और मेरे साथ साथ सॉल्व करेंगे। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं अपनी एक्सरसाइज 6.4 का Question number 1। तो Question number 1 में हमें क्या करना है? Find the square root of each of the following number by division method. तो जब ये आप चैप्टर पढ़ रहे होंगे तो डेफिनेटली आपने इस मेथड के बारे में पढ़ा होगा। अब इसको कैसे यूज करके सॉल्व करेंगे ये सारे क्वेश्चन, वो मैं आपको बताती जाऊंगी स्टेप बाय स्टेप, और आप भी मेरे साथ साथ करते जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपने Question number 1 का फर्स्ट पार्ट। अब देखिए, जब हम प्रीवियस एक्सरसाइजेस कर रहे थे तो हमने Square root फाइंड किया था भाई प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। उसमें हम क्या कर रहे थे, हम अपने जो भी गिवन नंबर था उसके प्राइम नंबर्स फाइंड कर रहे थे, प्राइम फैक्टर्स, राइट, केवल प्राइम नंबर्स को लेकर, राइट। अब यहाँ पर हमें करना है यूज अपना डिवीजन मेथड। तो ये मेथड ही पूरा चेंज हो गया, तो इसके जो स्टेप्स होंगे वो भी डिफरेंट होंगे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताती जाती हूँ कि इसको कैसे करना है और आप भी पूरे ध्यान के साथ इसको सॉल्व करिए। अब देखिए, आपको यहाँ पर ये नंबर में सबसे पहले फ्रॉम द राइट अपने दो दो नंबर के पेयर बनाने हैं। अब लकली अब यहाँ पर तो हमारे परफेक्ट दो दो नंबर के पेयर बन गए। कभी-कभी ऐसा भी होगा कि आपका कोई नंबर लेफ्ट आउट हो जाएगा, तो आपको कोई वरी नहीं करनी है, आपको बस अपने फ्रॉम द राइट तो जो परफेक्ट पेयर बना रहे हैं वो, वो नंबर के परफेक्ट पेयर बनाने हैं, और जो नंबर ऑड होगा वो लेफ्ट आउट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर तो हमारे दो परफेक्ट पेयर बन गए, ठीक है। अब जब हम इसका डिवीज़न शुरू करेंगे तो आपको एक चीज़ बहुत ध्यान रखनी है कि जो भी हम क्वोशिएंट लेंगे वो हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है, जैसे हम डिवीज़न में करते हैं, और जो भी हमारा डिवाइज़र होगा वो यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये तो कुछ नहीं है, जस्ट हम जैसे डिवीज़न करते हैं वैसे ही करना है। अब जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ आ रही है वो क्या है, तो ये डिवीज़न मेथड, लेकिन यहाँ पर हम इसके डिवीज़न रूल्स को फॉलो बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर सबसे पहले जब डिवीज़न शुरू कर रहे हैं तो फर्स्ट पेयर देखेंगे फ्रॉम दी लेफ्ट, तो वो हमारा क्या है यहाँ पर 23, ठीक है। अब देखिए 23 के पास, नियर अबाउट मतलब जो कि उसके आसपास, या फिर एग्जैक्टली 23 जो नंबर परफेक्ट Square में देता हो, यानी कि कोई नंबर हमें मल्टीप्लाई करने पे या तो 23 देता हो या उससे परफेक्ट Square छोटा नंबर हो, वही लेंगे। ठीक है। अब जैसे डिवीजन करते तो हम क्या करते, यहाँ पे 2 लेते, फिर 2, मान लीजिए इसको 2 से डिवाइड करना, सबसे पहले तो हमें डिवाइजर चाहिए था जिस नंबर से हम डिवाइड करें, फिर 2 1 ज़ा 2 करके करते। यहाँ हम वो बिल्कुल नहीं करेंगे। यही डिफरेंस है कि यहाँ पे इसको कहा तो डिवीजन मेथड गया है, लेकिन इसके स्टेप्स थोड़े से अलग हैं। अब देखिए यहाँ पर जो ये 23 है इसके इक्वल तो हमारे पास कोई परफेक्ट Square नहीं है, राइट। कोई नंबर ऐसा नहीं है जो हमें 23 सेम नंबर को मल्टीप्लाई करने पर देता हो, लेकिन इससे नियर अबाउट, बिल्कुल नियर अबाउट हमारा क्या परफेक्ट Square है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, क्योंकि फाइव फाइव ज़ा तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो कौन सा नंबर है जो इससे स्मॉलर परफेक्ट Square है, 16, और वो हमें कैसे मिलता है, 4 से। तो हम यहाँ पर लिखेंगे 4 और जो near about perfect square number है वो ले लेंगे। अब देखिए फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एज इट इज सब्ट्रैक्शन करना है, सब्ट्रैक्ट किया तो हमारा क्या आएगा वो हम लिख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा 7, ठीक है, 0 4, और ये तो 1 ही हो गया था बाई, अ, बोरोइंग मेथड, तो उससे ये हमारा हो गया 704। अब यहाँ पर फिर से स्टेप्स चेंज हो गए। अब देखिए जो आपने परफेक्ट Square का नंबर लिया है वो कोशिएंट प्लस ये नंबर को ऐड करना है, यानी कि अब जो यहाँ पर डिवाइजर आएगा वो दिस प्लस दिस आएगा, ये आपको बहुत ध्यान देना है। तो ये स्टेप 2 में क्या है, हमें 4 प्लस 4, यानी जो हमने कोशिएंट लिया और जो हमने डिवाइजर लिया उसी को ऐड करके हम यहाँ पर लिखेंगे 4 प्लस 4 8, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, अब हमें यहाँ पर फिर से ऐसा नंबर थिंक अबाउट करना है। क्या होगा, जो नंबर हम यहाँ पे लेंगे वही मल्टीप्लाई भी करेंगे और देखेंगे या कोई हमें नंबर जो है वो इक्वल मिल रहा है यहाँ पे 704 के, या परफेक्ट Square जो नंबर है वही हमें smaller, just near about smaller number दे रहा है या नहीं। तो देखिए ये आएगा आपको प्रैक्टिस से। अब देखिए मैं अगर देखूं यहाँ पर तो ये कहीं ना कहीं 4 आ रहा है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे टू ज़ा लूँ, मान लीजिए अगर मैं 8 तो एज इट इज रहेगा, मैंने 2 लिया तो उसी से मैं यहाँ पर, उसी समय मैं यहाँ पर भी 2 लिखूंगी अगर वो डिविजिबल या नियर अबाउट दे रहा है, ठीक है। और फिर यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करूंगी तो देखिए क्या आ रहा है, टू टू ज़ा फोर, सिक्सटीन, बिल्कुल नहीं जाएगा। अब देखिए अब हमें कौन सा ऐसा नंबर है जिसका परफेक्ट Square करने से यूनिट प्लेस पर हमें मिलता है 4, वो हमारा हो सकता है सिक्स, राइट, सिक्स सिक्स ज़ा, सॉरी, एट, एट, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। तो चलिए वो भी करके देख लेते हैं। हमने यहाँ पे लिया एट और यहाँ पे लिया एट और उसी नंबर से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, कैरी सिक्स, एट एट ज़ा अगेन सिक्सटी फोर प्लस सिक्स सेवेंटी, है ना। तो देखिए परफेक्ट हमें मिल गया by multiplying with this number eight. तो देखिए टू से भी हमें मिल रहा था, है ना, टू से भी हमें मिल रहा था, लेकिन वो हमारा बिल्कुल नियर अबाउट नहीं था। फिर हमने टू के बाद थ्री फोर नहीं चेक किए क्योंकि हमें पता था कि यहाँ की यूनिट प्लेस पे क्या है फोर, और फोर हमारा या तो टू से आता है या हमारा एट एट से सिक्सटी फोर से परफेक्ट Square के टर्म में। तो मैंने सीधा उठाया एट। अब देखिए जैसे ही मैंने एट को मल्टीप्लाई किया लकली मेरा सेम नंबर आ गया। तो देखिए अब यहाँ पे आप एट को ही मल्टीप्लाई कर देंगे, जो नंबर आप यहाँ लिखेंगे उसी से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही आप इसको मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वोशिएंट आपने यानी कि जो नेक्स्ट नंबर लिया है वो यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस किया तो ये हो गया हमारा जीरो, फुल जीरो, या वन टाइम जीरो भी लिख सकते हैं या जीरो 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 भी लिख सकते हैं। अब अगर आपको फर्दर रिमाइंडर होता, मान लीजिए यहाँ पे तो ये कम्प्लीटली डिविजिबल हो गया हमारा लकली, अगर ये फर्दर होता तो हम इसमें क्या करते, जैसे हमने यहाँ पे फोर प्लस फोर किए थे ना, हम एट्टी एट प्लस एट लिखते, ठीक है। तो जो आती वैल्यू वो हम यहाँ पर लिख देते, ठीक है। तो इस तरह से ये डिवीजन कैरी होता है। तो क्या Square रूट आ गया हमारे two thousand three hundred and four का, हमारे two thousand three hundred and four का Square रूट आ गया बाय डिवीजन मेथड फोर्टी एट। तो चलिए और प्रैक्टिस करेंगे और क्लियर होगा। हम शुरू करते हैं अपना इसका सेकंड पार्ट। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमें क्या दिया गया है, फोर फोर एट नाइन। अब देखिए फोर फोर एट नाइन में सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें बनाने हैं अपने perfect pair of, okay, perfect pair of the given digits from the right, right to left में जाते हुए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी परफेक्ट पेयर बन गए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम थिंक करेंगे ऐसा Square नंबर या नियर अबाउट ऐसा नंबर जो या तो हमें फोर्टी फोर दे दे या हमें दे दे वो इसके just near about smaller perfect square. तो देखिए टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन तो हो गया ज़्यादा, यानी इससे जो भी नेक्स्ट नंबर्स होंगे उनके जो Square होंगे वो होंगे फोर्टी फोर से ज़्यादा। तो अब इसके नियर अबाउट स्मॉलर कौन सा है? कोई नंबर नहीं है जिसको सेम से मल्टीप्लाई करने से हमें फोर्टी फोर मिलता हो, लेकिन नियर अबाउट कौन सा है? सिक्स, तो हम ले लेंगे सिक्स, परफेक्ट Square नंबर, ये याद रखना है। तो सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। अब हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करना तो सभी को आता है, तो फटाफट करते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एट और यहाँ पर जीरो, ठीक है। और ये हो गया बाय बोरोइंग मेथड, ये हो जाएगा फोर्टीन और फिर फोर्टीन में माइनस सिक्स क्या आ जाएगा हमारा एट और एट एटी नाइन, ठीक है। अब ये हो गया। अब क्या करना है आपको, यस, ये और ये को ऐड करना है। तो सिक्स प्लस सिक्स यानी नेक्स्ट स्टेप में जो डिवाइजर होगा वो जो आपने पहला परफेक्ट Square नंबर लिया उन्हीं का एडिशन होगा। अब हमें फिर से एक ऐसा नंबर थिंक करना है जो कि जब हम ये जो नंबर है इसके साथ सेम नंबर जो यहाँ पे लेंगे उसी से मल्टीप्लाई करके देखें कि कोई नंबर है जो इसके नियर अबाउट है या इसके एग्जैक्टली इक्वल है। तो देखिए सबसे पहले हमें परफेक्ट चाहिए, तो अगर हमने थ्री लिया तो थ्री लिया तो वन ट्वेंटी थ्री इंटू थ्री करेंगे, ठीक है। यहाँ भी थ्री जाएगा और यहाँ भी थ्री, परफेक्ट Square लेना है, ठीक है। तो देखिए थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये तो नहीं आया और ये भी नहीं कह सकते ये परफेक्ट नियर अबाउट है। अब हम जाएंगे अपने सेवन ज़ा, क्योंकि सेवन सेवन ज़ा भी फोर्टी नाइन होता है, तो ट्वेल्व ऐसे ही रहने दो और सेवन जो यहाँ पर रखा है वही यहाँ पर ले लो। जो नंबर आप यहाँ लिखेंगे उसी से ही मल्टीप्लाई करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखनी है। आप देखिए सेवन सेवन ज़ा forty nine, carry four, right, seven to ज़ा fourteen plus four eighteen, carry one, seven one ज़ा सेवन प्लस वन एट। तो देखिए मैंने केवल परफेक्ट Square वाले नंबर उठाए। देखिए मुझे पता है कि कौन से नंबर हैं जिनको सेम से मल्टीप्लाई करने पर नाइन आता है यूनिट प्लेस में। एक तो था थ्री, तो थ्री से तो हमारा स्मॉलर नंबर आया, लेकिन हम ये नहीं कह सकते ये नियर अबाउट स्मॉलर है और ये इसके इक्वल भी नहीं है। तो मैं गई, फिर मैंने देखा ही नहीं थ्री फोर फाइव सिक्स एनी, मैंने देखा नाइन, नाइन जो है वो भी सेवन, सेवन इंटू सेवन हमें देता है फोर्टी नाइन, ठीक है। तो नाइन यहाँ पर भी यूनिट प्लेस में सेवन से आ सकता है, तो फिर मैंने सेवन ले लिया। तो देखिए उससे हमारा एग्जैक्ट आ गया जो कि यहाँ पर हमारी वैल्यू है। तो अब देखिए यहाँ पर जैसे ही हमने इससे और इससे मल्टीप्लाई किया, हम यहाँ पर भी वही नंबर लिख लेंगे और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा एट एटी नाइन, और जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फिर से हमारा आ गया ज़ीरो। तो यानी कि अब देखिए सबसे च-, अब आप नेक्स्ट स्टेप मान लीजिए यहाँ पे तो लकली ज़ीरो आ गया, अगर कुछ और वैल्यू आई होती, रिमाइंडर आया होता, तो हम क्या करेंगे नेक्स्ट में दिस प्लस दिस कर देंगे, या फिर यहाँ से प्लस यहाँ, तो जो भी आएगा वो ऐड होके लिख जाएगा, यानी 127 प्लस 7 होगा नेक्स्ट स्टेप का डिवाइजर। लेकिन यहाँ तो ज़ीरो ही आ गया, तो हमारा डिवीज-, डिवीजन यहीं पर ही रुक गया और हमारा square root of, square root of 4489 equals to 67, यानी जब 67 इंटू 67 आप करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, 4489। तो आई होप आपको ये मेथड अच्छे से क्लियर हो रहा होगा और इसमें कैसे स्टेप्स को फॉरवर्ड करके बना, ब-, सॉल्व करना है ये भी आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। अब मैं नहीं करूँगी अपना थर्ड क्वेश्चन, मैं करूँगी फोर्थ एंड फिफ्थ। थर्ड आप करेंगे प्रैक्टिस। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना फोर्थ वन। थर्ड वन आपको दिया है मैंने प्रैक्टिस के लिए, तो फोर्थ वन में हमें क्या दिया गया है, 529। तो चलिए 529 लिख लिया। आप देखिए यहाँ पे सबसे पहला स्टेप क्या है, हमें बनाना है टू टू के पेयर फ्रॉम दी राइट। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक छूट गया, ये कंप्लीट पेयर नहीं है तो हमने इसको एज इट इज रहने दिया, ठीक है। और ये 29 आ गया हमारा पेयर में, तो इसको लिख दिया, जो भी डिजिट्स थी उनकी पेयरिंग हो गई और जो नहीं हो सकती थी वो हमने एज इट इज लिख दी, ठीक है। अब हम इसको डिवीजन करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारा क्या है, लेफ्ट, देखिए जब पेयरिंग कर रहे हैं तो आपको राइट से करनी है, लेकिन जब आप डिवीजन करेंगे तो सबसे पहले आप अपनी left digit, left most digit को ही देखेंगे। तो लेफ्ट मोस्ट डिजिट यहाँ पर क्या है, 5। आप देखिए अब यहाँ पे 5 है तो हमें या तो कोई ऐसा नंबर मिल जाए जो हमें जब उसको इटसेल्फ से मल्टीप्लाई करें तो 5 आ जाए, तो ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं हमारे पास। इसके नियर अबाउट हमें क्या मिल जाएगा, परफेक्ट Square, 2 टू ज़ा 4। तो हमने यहाँ पर लिखा 2 और ऊपर भी हमने लिख दिया 2 कोशिएंट में, और यहाँ आ गया 4, ठीक है। अब हमने इसको माइनस कर लिया, क्या आएगा 1, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप, वहाँ हम क्या करते थे डिवीजन में सेपरेटली 1 1 ब्रिंग डाउन करते थे, यहाँ पर आप पूरा का पूरा जो नेक्स्ट पेयर है वो लेके आएंगे डाउन, यानी कि पूरा का पूरा 29 जो है वो आएगा। तभी तो Square का कॉन्सेप्ट समझिए, पेयरिंग होना बहुत जरूरी है, ठीक है, इसीलिए पूरा का पूरा 2 डिजिट डाउन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, इन दोनों का सम जो होगा वो होगा हमारा डिवाइजर। ये स्टेप्स आपको बहुत अच्छे से समझने हैं। तो 2 प्लस 2 यहाँ आ गया 4, अब देखिए यहाँ पर मेरे यूनिट डिजिट पे क्या है, 9, तो ऐसा कौन सा नंबर है जो हम मल्टीप्लाई करें परफेक्ट Square नंबर जो कि हमें 9 देता है, 3। तो चलिए 43 थ्री ज़ा देख लेते हैं। 43 थ्री ज़ा हमें मिल गया 129। तो चलिए यहाँ पर भी हम कर देते हैं 3 से मल्टीप्लाई, और जैसे ही हमने 3 लिया, don't forget to write 3 in the question. जो नंबर आप ले रहे हैं परफेक्ट Square उसको यहाँ लिखना है, वही आंसर होगा। और यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, ये 129 माइनस, तो ये देखिए परफेक्ट 0 आ गया। अगर मान लीजिए नहीं आया होता तो हम क्या करते, फिर नेक्स्ट स्टेप में जो हमने यहाँ ऐड किया था ना, जैसे यहाँ पे ये और ये किए थे, ऐसे ये और कोशिएंट को ऐड करेंगे तो 43 प्लस 3 क्या आ जाएगा, नेक्स्ट स्टेप में आएगा 46, ठीक है। लेकिन यहाँ पर लकली हमारा दो ही स्टेप में 0 आ गया, तो हमारा जो यहाँ पर कोशिएंट आया है वो हो गया हमारा Square रूट। तो Square root of 529 is 23, है ना कितना आसान। इसका मतलब क्या है कि जब आप 23 को 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, यानी 23 into 23 that is called the square, you will get 529, आपको मिलेगा 529। आई होप आपको ये भी अच्छे से समझ आ गया होगा और आपका अब ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा कि अगर एक नॉन पेयर नंबर है और बाकी पेयरिंग है तो कैसे हमें डिवीजन को कैरी करना है। तो चलिए अब करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं अपना फिफ्थ वन। फिफ्थ वन में हमें क्या दिया गया है, 3 2 4 9। तो सबसे पहले हम बना लेंगे परफेक्ट पेयर एंड एक लाइन खींच लेंगे डिवीजन के लिए। अब देखिए यहाँ पर हमारे फिर से बन गए perfect pair of the given digits, ठीक है, 49 and 32 from the right आपको बनानी है। लेकिन जब हम डिवीजन शुरू करेंगे तो हम देखेंगे अपने लेफ्ट मोस्ट पेयर को, तो उसमें क्या है हमारे 32। आप देखिए 32 तो हमें कोई नंबर नहीं देता परफेक्ट Square से, तो अब हम क्या ले लेंगे इसके near about perfect square number, तो वो क्या हो जाएगा हमारा, वो हो जाएगा हमारा फाइव फाइव सा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 25 और सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे 70 और ये हो गया 749, ठीक है। अब हम यहाँ पर ले लेंगे फाइव प्लस फाइव, यानी कि कोशिएंट प्लस डिवाइजर जो वैल्यू होगी वो हो जाता है हमारा नेक्स्ट डिवाइजर, ठीक है। अब हो गया यहाँ पर 10, फाइव प्लस फाइव टेन, बहुत ही आसान था। अब हम यहाँ पर क्या लेंगे जो हमें दे दे नाइन, तो वो हमारे कौन कौन से नंबर है, या तो सेवन या थ्री। तो अब देखिए मैं अगर थ्री को लेती हूँ और थ्री से ही मल्टीप्लाई करती हूँ तो थ्री थ्री ज़ा नाइन ज़ीरो और थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये तो आ जाएगा हमारा थ्री हंड्रेड नाइन, जो कि नहीं है इक्वल टू सेवन फोर्टी नाइन के, और हम ये भी नहीं कह सकते इसके नियर अबाउट है। तो अब हम जाएंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट हमें कौन सा नंबर है जो देता है पर nine as a unit digit in the perfect square form, seven. तो सेवन से करते हैं तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, यस बिल्कुल सेवन फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो यहाँ मैंने लिया सेवन और यहीं सेवन से मल्टीप्लाई किया और इमीडिएटली जो नंबर हमने यहाँ पर लिया वही हमने क्वोशिएंट में लिख दिया। और जब हमने इसको मल्टीप्लाई किया तो क्या आ जाएगा, सेवन फोर्टी नाइन। तो देखिए ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो हमारा टू ही स्टेप्स में आ गया आंसर। क्या है आंसर हमारा, square root of three thousand two hundred forty nine fifty seven. अगर फर्दर हमारी कोई वैल्यू आई होती तो हम क्या करते हैं, ये प्लस ये करके जो वैल्यू है, या फिर ये प्लस क्वोशिएंट, जैसे यहाँ पर ये दोनों क्वोशिएंट ऐड किए थे ना, क्वोशिएंट एंड डिवाइजर, ऐसे यहाँ पे ये डिवाइजर और ये क्वोशिएंट जो सेवन आया है उसको ऐड करके लिख देते, यानी कि नेक्स्ट स्टेप में हमारा आता hundred and seven plus seven one hundred fourteen. तो ये आपको याद रखने हैं, ये स्टेप्स बहुत इंपॉर्टेंट है और इनको आपको अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लेने, लेने हैं, क्योंकि ये डिवीजन मेथड तो है लेकिन स्टेप्स बिल्कुल डिफरेंट है। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो square root of, square root का साइन ये होता है three two four nine is equal to fifty seven, यानी कि जब आप फिफ्टी सेवन इंटू फिफ्टी सेवन करेंगे तो आपको क्या वैल्यू मिल जाएगी, three thousand two hundred and forty nine. I hope ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर। चलो बच्चों हम शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स्थ पार्ट। उसमें भी हमें क्या करना है, स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो मैं यहाँ पे सारे क्वेश्चंस नहीं करूंगी, मैं सिक्स्थ और एट्थ आपको करके बताऊंगी और ये सेवेंथ वन आप करेंगे प्रैक्टिस। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सिक्स्थ वन। सिक्स्थ वन में हमें क्या नंबर दिया गया है, one thousand three hundred sixty nine. अब देखिए फटाफट मैंने राइट साइड से अपने पेयर बना लिए। अब हमारे पास कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जिसको सेम से मल्टीप्लाई करो तो हमें मिलता हो थर्टीन, लेकिन नियर अबाउट हमारे पास क्या है, हमारे पास है थ्री थ्री ज़ा नाइन, क्योंकि फोर फोर ज़ा तो सिक्सटीन हो गया, वो तो हम ले ही नहीं सकते, वो थर्टीन से ज़्यादा है, तो हम लेंगे अपना थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो चलिए थ्री थ्री ज़ा नाइन और हम कर देंगे अब सब्ट्रैक्ट। जब हमने इसको सब्ट्रैक्ट किया तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पर आ गया फोर और यहाँ पर आ गया सिक्स नाइन। और यहाँ पर क्या लिखोगे आप नेक्स्ट स्टेप में, क्वोशिएंट प्लस डिवाइजर, यानी कि थ्री प्लस थ्री सिक्स, ठीक है, थ्री प्लस थ्री सिक्स। अब आपको पता है कि आपको चाहिए यूनिट प्लेस पे नाइन, और नाइन हमारा दो ही केस में आता है, एक तो थ्री थ्री जा के केस में और एक सेवन सेवन जा के। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या थ्री से आ रहा है ये। देखिए थ्री थ्री जा नाइन, थ्री सिक्स जा एटीन, बिल्कुल नहीं आ रहा। अब देख लेते हैं सेवन से, तो देखिए आ गया ना हमारा, तो हम क्या ले लेंगे सेवन। तो यहाँ पर लिखा सेवन और यहाँ पर लिखा सेवन, और जो हमने लिया था वही हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई करके लिख दिया। और देखिए क्या आ गया। ये आपको याद रखना है, रिमाइंडर आने के बाद आपको नेक्स्ट नंबर लाना है कंप्लीट पेयर में, ठीक है। और ये देखिए ये हो गया जीरो जीरो जीरो, तो हमारा Square रूट क्या ये हुआ? बिल्कुल नहीं, ये वैल्यू हुई हमारी Square रूट। तो square root of one thousand three hundred sixty nine is thirty seven. तो हो गया ना कितना आसान। अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट वन एट्थ पार्ट। तो चलो बच्चों करते हैं अपना एट्थ पार्ट। तो एट्थ पार्ट में हमारे क्या नंबर दिया गया है सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन। तो चलिए seven thousand nine hundred twenty one pair बना लिए सबसे पहले, और फिर देखिए अब देखिए सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, जो कि हो गया हमारा सेवेंटी नाइन से ज़्यादा। तो नियर अबाउट हमें कौन सा परफेक्ट Square मिला, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। तो स्टेप वन में हमारा गया सिक्सटी फोर, ठीक है। अब माइनस किया तो क्या आएगा, ये आ गया, और यहाँ पर आ गया हमारा वन, और ये पूरा का पूरा पेयर आप ले आएंगे ब्रिंग डाउन, यानी कि ट्वेंटी वन पूरा का पूरा डाउन आ गया। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एट प्लस एट सिक्सटीन। ये आपको याद रखना है कि नेक्स्ट स्टेप का जो डिवाइजर होगा वो जो आपने फर्स्ट में क्वोशेंट और द, अ, डिवाइजर लिया है उन दोनों का सम होगा, ठीक है। अब देखिए हमें चाहिए यूनिट प्लेस पर वन, तो वो हमारे किस केस में आता है, वन वन ज़ा वन, या फिर आता है नाइन नाइन ज़ा एटी वन के केस में। तो चलिए हम डायरेक्ट ले लेते हैं नाइन, क्योंकि वन से तो नहीं आना, ये हमें कंप्लीटली पता है। तो चलिए नाइन नाइन ज़ा eighty one, right, carry eight, nine six ज़ा फिफ्टी फोर प्लस एट कितना हो गया सिक्सटी टू, कैरी सिक्स, नाइन वन ज़ा नाइन प्लस सिक्स फिफ्टीन। तो देखिए सेम नंबर हमारा आ गया है ना। तो क्या करेंगे हम, यहाँ पर नाइन लिखेंगे, उसी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और यहाँ पर भी इमीडिएटली नाइन लिख देंगे। और देखिए क्या आ गया हमारा वन फाइव टू वन। और फिर जब हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वैल्यूज आ गई जीरो जीरो। तो square root of Seven thousand nine hundred and twenty one will be eighty nine. है ना कितना आसान, कुछ करना ही नहीं था हमें, हमें केवल ये देखना है कि यहाँ पे हमें लेने हैं परफेक्ट Square वाले ही नंबर्स, ठीक है, तभी तो ये है square root and squares, right. तो चलिए ये भी क्लियर हो गया होगा और आप करेंगे सेवेंथ पार्ट को एज अ प्रैक्टिस। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर। चलो बच्चों हम शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चंस के ही नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ पार्ट को, ठीक है। इसमें मैं आपका नहीं करूंगी टेंथ पार्ट, आपको करके बताऊंगी नाइन्थ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ। आप करेंगे tenth part as a homework या प्रैक्टिस, ठीक है। तो चलिए नाइन्थ शुरू करते हैं। तो नाइन्थ हमारा क्या है, फाइव सेवन सिक्स, ठीक है। परफेक्ट पेयर बनाया, ये रह गया तो इसको रह जाने देते हैं। आप देखिए हमारा टारगेट है पहला ही नंबर, तो क्या हो जाएगा, perfect square near about it two, तो टू टू ज़ा फोर, राइट। माइनस किया वन आ गया, यहाँ पे सेवन सिक्स। आप देखिए सिक्स हमें कौन कौन से परफेक्ट Square नंबर देते हैं, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, राइट। तो चलिए पहले नेक्स्ट स्टेप में हम यही करके देख लेते हैं। टू प्लस टू यहाँ पर हो जाएगा फोर और फिर हम ले लेंगे अपना सिक्स, तो क्या आ रहा है देख लेते हैं, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, कैरी थ्री, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, प्लस थ्री क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो ऑब्वियसली ये हो गया हमारा ज़्यादा, ठीक है, टू सेवेंटी सिक्स, यानी कि सिक्स तो हम नहीं ले सकते। और हमारा कौन सा था, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो आप देखिए हमने पहले बड़ा नंबर इसलिए चेक कर लिया कि कहीं ऐसा तो नहीं इसी से, ऑब्वियसली इससे नहीं आता, लेकिन मैंने आपको करके भी दिखा दिया। अब देखिए हम लेंगे फोर, तो देखिए फोर से लिया तो क्या आएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, कैरी वन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस वन सेवेंटी सिक्स। तो यानी जैसे ही हमने फोर लिया हमें मिल गया जो हमें चाहिए था। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर लिख देंगे और फिर फोर से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन सेवेंटी सिक्स माइनस करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब क्या आ गया हमारा Square रूट जो क्वोशिएंट में है, तो यानी कि Square रूट ऑफ फाइव सेवेंटी सिक्स हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो बहुत ही आसान था, आई होप आपको अच्छे से अब तो काफ़ी प्रैक्टिस कर लिए, समझ में आ गया होगा। अब हम करते हैं अपना इलेवेंथ वन। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना इलेवेंथ क्वेश्चन। उसमें हमारा नंबर दिया गया है three thousand one hundred thirty six, ठीक है। सबसे पहले हम करेंगे पेयरिंग। तो देखिए परफेक्ट पेयर बन गए क्योंकि ये है हमारी इवन डिजिट्स वन टू थ्री फोर। अगर ऑड होती तो कोई ना कोई एक नंबर लेफ्ट आउट हो ही गया होता, ठीक है।
इवन है तो टू टू के पेयर तो पक्के बन ही जाने हैं, ठीक है। आप देखिए इसमें सबसे पहले हमने लिया अपना फर्स्ट पेयर जो कि है थर्टी वन। अब हमारा कोई नंबर ऐसा नहीं है जिसको हम सेम से मल्टीप्लाई करें तो थर्टी वन आए, तो हम देखेंगे सबसे नियर अबाउट परफेक्ट Square कौन सा नंबर दे रहा है। तो सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स है जो कि थर्टी वन से ज़्यादा है, तो हम किस पर जाएंगे, फाइव पर। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, इलेवन माइनस फाइव सिक्स, ठीक है। बोरोइंग कॉन्सेप्ट चल रहा है और इसको पूरे के पूरे पेयर को हम ब्रिंग डाउन कर लेंगे, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, इन दोनों को ऐड करना है। तो फाइव प्लस फाइव टेन, सबसे पहले आपको यही फोकस करना है, इसको बाद में देखना है। अब देखिए यहाँ पर क्या है हमारे सिक्स थर्टी सिक्स है। अब हमें सिक्स किस किस के केस में मिलता है, एक तो फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन के केस में मिलता है जो कि हमारा नहीं आएगा, और एक हमें मिलता है सिक्स के केस में। तो चलिए फटाफट ले लेते हैं अपना सिक्स ही। तो देखिए हंड्रेड एंड सिक्स एंड सिक्स का ही मल्टीप्लाई, तो ये आ गया, देखिए वही नंबर आ गया जो हमको चाहिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पर भी सिक्स लिया, यहाँ पर सिक्स लिखा और सिक्स से ही मल्टीप्लाई किया, तो क्या आ गया सिक्स थर्टी सिक्स। और जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें मिल गया परफेक्ट जीरो। जीरो आने पर ही हम अपने डिवीजन को रोक देते हैं और जो वैल्यू हमें क्वेश्चन में मिली है वही होती है हमारी Square रूट, यानी कि इसका Square रूट हो गया थ्री थाउजेंड वन थर्टी सिक्स का हमारा थर्टी फिफ्टी सिक्स, यानी कि जब आप फिफ्टी सिक्स इंटू फिफ्टी सिक्स करेंगे तो आपको मिल जाएगा थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड थर्टी सिक्स। तो आई होप आपको ये भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हम चलते हैं अपने ट्वेल्थ वन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना ट्वेल्थ वन। ट्वेल्थ वन में हमको क्या दिया गया है, नाइन हंड्रेड। आप देखिए सबसे पहले हमने बना लिए परफेक्ट पेयर। वैसे तो ये बहुत ही आसान है, लेकिन क्योंकि हमें करना है इसे डिवीजन मेथड से तो हम करते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये इवन डिजिट थी तो एक हमारा लेफ्ट आउट हो गया, ठीक है। अब हमने राइट से पेयर बना लिए, अब हम लेंगे नियर अबाउट परफेक्ट Square या फिर से लेस देन, ठीक है। अब देखिए ये तो परफेक्ट हमें मिल ही जाता है थ्री से, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है। सब्ट्रैक्ट किया, यहाँ आ गया जीरो। अब पेयर में आप जीरो जीरो ले आए। अब आप थ्री प्लस थ्री सिक्स लिख लीजिए, लेकिन क्या नंबर है जो आप मल्टीप्लाई करेंगे जो जीरो मिले, जीरो ही मिलेगा ना। तो जीरो को जब आपने मल्टीप्लाई किया तो आ गई आपकी वैल्यू जीरो, और जो कि सब्ट्रैक्ट करने पर हो गया हमारा जीरो, यानी कि हमारा Square root ऑफ नाइन हंड्रेड हो गया थर्टी। है ना कितना आसान, फटाफट सॉल्व कर लिया हमने इसको। तो आप वैसे भी कर सकते थे और आपको मैंने ये प्रॉपर्टी में ही पढ़ाया था कि अगर हमारे पास इवन नंबर ऑफ जीरोस होते हैं तो उनमें से वन जीरो जो है वो बना देता है उसका परफेक्ट Square root. ठीक है, तो बहुत ही आसान थे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आए होंगे। डिवीजन मेथड थोड़ा सा अलग है डिवीजन के कॉन्सेप्ट से, लेकिन अगर आप स्टेप्स को अच्छे से समझेंगे और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए सॉल्व करेंगे तो आप कभी गलती नहीं करेंगे अपने Square root को फाइंड करने में। तो बच्चों ये तो था हमारे chapter number 6 square And square root की एक्सरसाइज 6.4 का पूरा सॉल्यूशन। आज हमने सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व किए बाय डिवीजन मेथड और फाइंड किया Square root. मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबने मेरे साथ सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया होगा। जो क्वेश्चंस मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए दिए हैं उन्हें आप प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा और हम और आप ऐसे ही जुड़े रहेंगे और फिनिश करेंगे पूरा NCERT solution. और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है बट बेस्ट है। Thank you.